किस तरह से पुलिस ने एक्शन लिया है, कुर्की जब्ती करी गई है। ये देखिए, ये मेन एंट्रेंस है। मुबारकपुर गांव में हम पहुंचे हुए हैं और ये गांव वही इलाका है जहां पे एक हफ्ता पहले ये गांव बड़ा बवाल में था और वजह थी कि लोग आपस में भिड़ गए और दो समुदाय के लोग आपस में भिड़े और उसके बाद दो लड़कों की हत्या कर दी गई। मार पिटाई इतनी हुई कि एक ने स्पॉट पे दम तोड़ दिया और दूसरे हॉस्पिटल में। उसके बाद एक्शन का रिएक्शन होता है और फिर उसके बाद पुलिस प्रशासन एक्टिव होती है और जो मुख्य आरोपी है Vijay Yadav, मुखिया पति कहलाते हैं, ये उनका घर है। देखिए किस तरह से पुलिस ने एक्शन लिया है, कुर्की जब्ती करी गई है। ये देखिए, ये मेन एंट्रेंस है, मेन एंट्रेंस का दरवाजा, मतलब कुर्की जब्ती में जो जो कार्रवाई की जाती है वो कार्रवाई पुलिस ने की है। और ये देखिए, ये एक घर है Vijay Yadav का, उसमें इस तरह से देखिए ये पूरे घर को कुर्की जब्ती कर ली गई है। मतलब दीवार सिर्फ बचा है, घर में जो भी सामान होते हैं पुलिस दीवार से जो आप दरवाज़ा है वो भी तोड़ के गई है। जो कुर्की जब्ती का नियम होता है वो पूरा नियम का पालन किया गया है। और यहाँ पर देखिए किस तरह से पुलिस एक्शन मोड में और कुर्की जब्ती की गई है। तो ये एक्सक्लूसिव वीडियो जो हम आपको दिखा रहे हैं ये Vijay Yadav के घर का है। वही मुखिया पति जिस पे आरोप है कि उसने तीन लड़कों की पिटाई की और दो लड़का दम तोड़कर इस दुनिया को छोड़कर चले गए। अब देखिए ये घर और इस घर का नज़ारा आपको बता रहा होगा कि पुलिस ने अपना काम अच्छे से किया है और कुर्की जब्ती बहुत कर ली गई है। यहाँ पर देखिए ये एक घर है और ये इस घर लगता नया बना हुआ ही घर है जिसमें Vijay Yadav ने अपना घर बनवाया था। उस घर पे एक्शन हुआ है क्योंकि मुख्य आरोपी अभी तक पकड़ा नहीं गया है। Vijay Yadav का दूसरा घर भी है, चलिए हम वो दिखाते हैं वहाँ पर जो कुर्की जब्ती हुई है। ये हमने आपको कहा था कि जो दूसरा घर है Vijay Yadav का, ये वाला घर है और इस घर पे भी कुर्की जब्ती हुई है। देखिए ये एंट्रेंस है और इस घर में कुर्की जब्ती हो गई है। कुछ नोटिस भी चिपका है जो मुझे दिखाई दे रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये नोटिस है, शायद कुर्की जब्ती का ही नोटिस होगा जो प्रशासन के द्वारा द्वारा चिपकाया गया है। और यहाँ पर देखिए इस घर पे पूरी तरह से पुलिस ने कुर्की जब्ती कर ली है। दीवार से यहाँ तक के पूरा जो पल्ला, जो चौकी, जो सारा कुछ होता है, आपको सिर्फ दीवार के सिवा यहाँ कुछ नहीं दिखाई देगा। बाकी घर में जो चीज़ें होती है पुलिस कुर्की जब्ती में एकदम ये कुर्की जब्ती हुई है। ये दोनों घर, एक घर वो जो हमने आपको दिखाया है, दूसरा घर जो Vijay Yadav मुखिया पति कहलाता है उसका ये घर है और यहाँ पे कुर्की जब्ती हुई है। देखिए ये नज़ारा आपको देख लीजिए, दोनों घर ज़्यादा दूरी पे नहीं, पचास मीटर की दूरी पे है। क्या हुआ था यहाँ पर देखिए ये चाची लोग भी मौजूद हैं, इनसे भी हम बात करेंगे, मगर आपको हम बता दें कि Vijay Yadav के घर पे कुर्की जब्ती हो गई है और Vijay Yadav अब फरार चल रहा है। आप अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें। धन्यवाद।